Hello friends and welcome to OK car 24/7। आज की इस वीडियो में बात करेंगे maruti suzuki swift के बारे में। हमेशा ही टॉप सेलिंग की लिस्ट में शुमार रहने वाली, पिछले दो महीनों से नंबर वन की पोजीशन पर बनी हुई है maruti suzuki swift। तो ऐसा क्या खास है इस गाड़ी में जो ये सबसे ज़्यादा बिकती है? इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे maruti suzuki swift के सभी वेरिएंट्स की इंफॉर्मेशन। यहाँ पर हम आपको बताएंगे इसके prices, size, engine specifications, variant wise feature, जिससे आपको आपके बजट के अनुसार स्विफ्ट का सबसे सुटेबल वेरिएंट लेने में हेल्प मिल सके। चलिए शुरुआत कर लेते हैं सबसे पहले स्विफ्ट के प्राइजेस के बारे में। maruti suzuki swift एक मिड साइज हैचबैक है। ये मैनुअल और एएमटी दोनों ही ट्रांसमिशन में मिल जाती है, केवल पेट्रोल वेरिएंट पे। इसके प्राइजेस आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। maruti suzuki swift का बेस वेरिएंट LXI AMT में नहीं मिलता। एएमटी में vxi, zxi और zxi plus आते हैं। बेस वेरिएंट LXI के लिए पाँच लाख उन्नीस हज़ार रुपये से प्राइस शुरू होकर के टॉप एंड वेरिएंट के लिए आठ लाख दो हज़ार रुपये तक जाती है। चलिए अब बात कर लेते हैं maruti suzuki swift के डायमेंशंस के बारे में। maruti suzuki swift एक मिड साइज हैचबैक है। मारुति स्विफ्ट की लेंथ 3840 एम एम है, जो इन बाकी तीनों गाड़ियों से ज़्यादा है। विड्थ 1735 एम एम है, जो इन तीनों ही गाड़ियों से ज़्यादा है, और हाइट 1530 एम एम है। इस सेगमेंट में मारुति इग्निस की हाइट पंद्रह सौ पचानवे एम एम है। इन गाड़ियों में व्हील बेस मारुति स्विफ्ट और Hyundai Grand i10 Nios का बराबर है। ग्राउंड क्लियरेंस में मारुति इग्निस आगे है और मारुति स्विफ्ट में आपको दो सौ अड़सठ लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। चलिए अब बात कर लेते हैं मारुति स्विफ्ट के इंजन स्पेसिफिकेशंस के बारे में, साथ ही कंपेयर कर लेते हैं इसके राइवल्स के साथ। maruti suzuki swift में 1.2 लीटर फोर सिलेंडर ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी का पेट्रोल इंजन मिल जाता है मैनुअल और एएमटी ट्रांसमिशन के साथ, जो 83 पीएस की पावर और 113 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है, जिसकी फ्यूल इफिशियंसी काफ़ी अच्छी है, 21.21 kmpl का माइलेज देता है। यहाँ पर पावर के मामले में टाटा टिगोर का 1.2 लीटर 3 सिलेंडर पेट्रोल इंजन आगे है मारुति स्विफ्ट से। और टॉर्क की बात करें तो लगभग सभी गाड़ियों का टॉर्क बराबर है Hyundai Grand i10 Nios के 1 लीटर टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन के टॉर्क को छोड़ करके, जो कि 172 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है और 100 पीएस की पावर जनरेट करता है। चलिए अब बात कर लेते हैं maruti suzuki swift के वेरिएंट वाइज फीचर्स के बारे में। Maruti Suzuki Swift LXI variant, जो कि इसका बेस वेरिएंट है, जिसकी दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस पाँच लाख उन्नीस हज़ार रुपये से शुरू होती है। सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको seat belt reminder, reverse parking sensors, dual front airbags, ABS, front seat belt pretensioner with load limiter, ISOFIX child seat और हाई स्पीड अलर्ट जैसे सेफ्टी फीचर्स मिल जाते हैं। इसके अलावा इसमें आपको बॉडी कलर्ड बम्पर तो मिल जाते हैं, लेकिन डोर हैंडल और ORVMs ब्लैक मिलेंगे।
साथ ही manual AC with heater, front accessory socket, tilt adjust steering wheel, manually adjustable ORVMs, remote back door opener, roof antenna और एलईडी रेयर कॉम्बिनेशन लैंप्स मिल जाते हैं। क्योंकि ये मारुति सुजुकी स्विफ्ट का बेस वेरिएंट है, इसीलिए इसमें कुछ फीचर्स मिसिंग हैं, जैसे कि व्हील कवर्स इसमें आपको नहीं मिलते हैं, front and rear power windows नहीं मिलती हैं, आपको मैनुअली उनको अप एंड डाउन करना होता है, सेंट्रल लॉकिंग नहीं मिलती, कीलेस एंट्री नहीं मिलती और डे नाइट IRVMs नहीं मिलते। साथ ही एक ज़रूरी फीचर है म्यूजिक सिस्टम भी आपको इसमें नहीं मिलता। हालांकि आप इन फीचर्स को आफ्टर मार्केट करा सकते हैं अपनी गाड़ी में। अगर आप बजट वेरिएंट लेना चाहते हैं तो LXI variant आपके लिए बेस्ट रहेगा। VXI variant हम आपको सजेस्ट नहीं करते, क्यों नहीं करते आइए जान लेते हैं। मारुति सुजुकी का VXI variant जो है मैनुअल ट्रांसमिशन के लिए इसकी प्राइस छः लाख उन्नीस हज़ार रुपये से शुरू होती है और इस वेरिएंट से आपको AMT variant मिलना शुरू हो जाता है, यानी ऑटोमेटिक स्विफ्ट अगर आप लेना चाहते हैं तो VXI variant सही है, लेकिन मैनुअल के लिए तकरीबन इसमें एक लाख रुपए का डिफरेंस आपको यहाँ देखने को मिल रहा है। चलिए इसमें देख लेते हैं कौन से फीचर्स आपको मिल रहे हैं। सेफ्टी फीचर्स में कुछ फीचर्स ऐड होते हैं, जैसे speed sensing auto door lock, manual day night IRVM, central locking, security alarm. इसके अलावा एंटरटेनमेंट में आपको म्यूजिक सिस्टम मिल जाता है विद फोर स्पीकर और स्टीयरिंग माउंटेड ऑडियो कंट्रोल्स के साथ। इसमें आपको सारे ही बेसिक फंक्शनल फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे front and rear power windows, driver side auto down power window, adjustable front seat headrest, electrically adjustable ORVMs, keyless entry, height adjustable driver seat, co driver sun visor with vanity mirror. इसके अलावा लुक एंड फील के कुछ अच्छे फीचर्स इसमें आपको मिल जाते हैं, जैसे गियर नॉब पर आपको पियानो ब्लैक फिनिश मिल जाएगी, body colour door handle and ORVMs मिल जाएंगे, टर्न इंडिकेटर मिल जाएंगे आपको ORVMs पर, व्हील कवर मिलना शुरू हो जाते हैं इस वेरिएंट से। और स्विफ्ट के सारे ही ऑटोमेटिक वेरिएंट्स में आपको dead pedal, outside temperature display और गियर पोजीशन इंडिकेटर देखने को मिल जाएगा। बाकी सारे फीचर्स सेम रहेंगे सारे ही वेरिएंट के लिए, जिसमें भी आपको AMT मिलता है। AMT और मैनुअल में सारे ही फीचर सेम हैं। मैनुअल वेरिएंट के लिए हम आपको ये वेरिएंट रिकमेंड नहीं करते, लेकिन अगर आप AMT लेने का प्लान करते हैं और आप बजट वेरिएंट चाहते हैं तो छः लाख छियासठ हज़ार रुपये ऑटोमेटिक वेरिएंट के लिए आप, आप मारुति सुजुकी स्विफ्ट का ये वेरिएंट ले सकते हैं अगर आप बेस वेरिएंट में ऑटोमेटिक चाहते हैं। अब बात कर लेते हैं हमारी तरफ से टॉप रिकमेंडेड वेरिएंट के बारे में मारुति सुजुकी स्विफ्ट का ZXi। Maruti Suzuki Swift के ZXi variant manual transmission के लिए कीमत शुरू होती है छः लाख अठहत्तर हज़ार रुपये से और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के लिए कीमत शुरू होती है सात लाख पच्चीस हज़ार रुपये से। मारुति सुजुकी स्विफ्ट के ZXi variant में मिलने वाले फीचर इसकी कीमत को जस्टिफाई करते हैं, इसीलिए ये हमारी तरफ से टॉप रिकमेंडेड वेरिएंट है। हालांकि zxi plus हमारी तरफ से रिकमेंडेड वेरिएंट नहीं है। वो क्यों नहीं है वो हम आपको आगे बताएंगे। बात कर लेते हैं Maruti Suzuki Swift ZXi के फीचर्स के बारे में।
सेफ्टी Features में कुछ नए Features आपको मिल जाते हैं, जैसे फ्रंट फॉग लैम्प्स और रियर डिफॉगर। साथ ही आपको अच्छे म्यूजिक क्वालिटी के लिए फोर स्पीकर्स के साथ साथ यहाँ पर आपको टू ट्वीटर्स भी देखने को मिल जाते हैं। इस वेरिएंट में आपको ज़्यादा चौड़े टायर मिल जाएंगे। फंक्शनल Features की बात करें तो यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाएगा, auto AC, engine push start stop button, electrically foldable ORVMs, adjustable rear seat headrest, sixty forty split rear seat, driver side pinch guard, power window auto up, outside temperature display आपको मिल जाएगा, लगेज रूम लैंप मिल जाएगा। साथ ही लुक एंड फील के कुछ Features जैसे 15 इंच के अलॉय व्हील्स यहाँ से आपको मिलने शुरू हो जाते हैं। Leather wrapped steering wheel, silver finish on door trims देखने को मिल जाएगी। इसीलिए ZXi वेरिएंट हमारी तरफ से टॉप रिकमेंडेड वेरिएंट है, क्योंकि ये अपनी कीमत को जस्टिफाई करता है। चलिए अब बात कर लेते हैं maruti suzuki swift के zxi plus variant के बारे में, जो इसका टॉप एंड वेरिएंट है। दिल्ली एक्स शोरूम प्राइसेस सात लाख अट्ठावन हज़ार रुपये से शुरू होती हैं मैनुअल ट्रांसमिशन के लिए और AMT ट्रांसमिशन के लिए आठ लाख दो हज़ार रुपये से शुरू होती हैं। ZXi वेरिएंट के ऊपर इसमें सेफ्टी में रिवर्स पार्किंग कैमरा ऐड होता है और एंटरटेनमेंट Features में सेवन इंच का touch screen infotainment system with Android Auto and Apple CarPlay support के साथ ऐड होता है। इसके अलावा कुछ फंक्शनल लुक एंड फील वाले Features में आपको LED प्रोजेक्टर ऑटो हेडलैम्प देखने को मिल जाते हैं LED DRLs के साथ। साथ ही 15 इंच के मशीन एलॉय व्हील्स इसमें आपको मिलने शुरू हो जाते हैं। तो दोस्तों ये था maruti suzuki swift का एक कंप्लीट रिव्यू। अगर आप बजट पर हैं, आपका बजट कम है और आप maruti suzuki swift लेना चाहते हैं तो हम आपको रिकमेंड करेंगे कि आप इसका बेस वेरिएंट यानी LXI लें। मैनुअल ट्रांसमिशन में ही केवल अवेलेबल है और आफ्टर मार्केट आप उसमें कुछ चीज़ें लगवा करके अपने लिए एक बेस्ट maruti suzuki swift तैयार कर सकते हैं। और अगर आप अच्छा वेरिएंट लेना चाहते हैं, वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट लेना चाहते हैं, तो आप इसका ZXi वेरिएंट लें, जिसको हम टॉप रिकमेंडेड वेरिएंट की लिस्ट में रखते हैं। इसमें आपको सारे ही मस्ट हैव Features के साथ साथ फील गुड Features भी मिल जाते हैं और ये अपनी कीमत को जस्टिफाई भी करता है। इसमें जो कमी है वो है रिवर्स पार्किंग कैमरा और टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम की, तो उसको आप आफ्टर मार्केट भी लगवा सकते हैं। और अगर आप बजट पर हैं और ऑटोमेटिक वेरिएंट चाहते हैं तो हम आपको रिकमेंड करेंगे आप इसका VXI वेरिएंट लें AMT ट्रांसमिशन में, जिसकी दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस छः लाख छियासठ हज़ार रुपये से शुरू होती है। इसमें आपके पास सभी basic safety features, entertainment features, functional features और लुक एंड फील के सारे ही बेसिक सेफ्टी Features मिल जाएंगे। और अगर आपको कुछ कमी लगती है तो आप आफ्टर मार्केट इसमें करवा सकते हैं। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आप maruti suzuki swift का कंपैरिजन वीडियो देखना चाहते हैं किसी गाड़ी के साथ, तो वो गाड़ी कौन सी होगी हमें आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं। तो जल्द ही हम उसी गाड़ी के साथ इसका कंपैरिजन वीडियो लेकर के आएंगे। फिलहाल इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें। Thank you for watching.